महाराज जी कहते हैं क्यों रो रही है, क्या बात है, वो मरा नहीं है, वो सो रहा है। महाराज जी जाते हैं और महाराज जी उसको स्पर्श करते हैं और वो बालक उठ बैठते हैं। महाराज जी अचानक बोल पड़ते हैं, अरे अरे केहर की पत्नी चली गई, मैं उसे मरने नहीं दूंगा। तो डॉक्टर सिंह भी कहते हैं कि एक चमत्कार है, हमारी दवा से ये ठीक नहीं हुई है, मैं आपसे कह नहीं पा रहा था, लेकिन मुझे लग रहा था कि अब भाभी जी बचेंगे। हैं। महाराज जी उन पर अपना कंबल डाल देते हैं, उड़ा देते हैं और धीरे धीरे थपथपाते हैं। युधिष्ठिर सिंह जिंदा हो जाते हैं। महाराज जी के जैसे ही पहुंचते उसकी माँ महाराज जी के चरणों में लिपट जाती है और बहुत तेजी से बिलख बिलख के रोने लगती है। बाद महाराज जी का आशीर्वाद फलीभूत हुआ था, यानी बीबी गिर राष्ट्रपति बने। किसी भी तरह इनकी सांस रात के दो बजे तक चालू रखो। उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं, तो जवाब मिला बाबा नीब करोरी। क्या बाबा नीब करोरी में प्राणदान करने की शक्ति थी? मृत इंसानों को जीवन दान दिया है क्या बाबा नीब करोरी ने? बाबा नीब करोरी की अनेक लीलाएं ऐसी रहीं जिन पर आज लगाते हैं लोग प्रश्न। आज उन सभी प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे, बने रहिए मेरे साथ। नमस्कार, आप देख रहे हैं dharmdrashti पत्रिका का यूट्यूब चैनल dastak media। मैं VINOD SHUKLA आपको सुनाता हूं बाबा नीब करोरी की अद्भुत गाथाएं। अद्भुत गाथाओं की श्रृंखला में आज हम आपको ऐसे यक्ष प्रश्न, मैं यक्ष प्रश्न इसलिए कहता हूं कि ऊपर वाले ने एक बार आउट कर दिया, यानी एक बार जीवन समाप्त, यानी मृत्यु की गोद में चले गए तो वहां से वापस नहीं आता कोई। लेकिन बाबा नीब करोरी ने मृत इंसानों में प्राण संचारित किए हैं। हाँ, किए हैं। ऐसी अनेक घटनाएं हैं। मैं आपको एक बात बता दूं, मैंने एक कथा सुनाई थी कि झांसी में महाराज जी गए हुए हैं और ऐसे होता ना कि इसके घर में चले गए, उसके घर में चले गए, और एक घर में गए जहाँ अक्सर जाया करते थे जब उस क्षेत्र में होते थे, तो वहाँ जब कुटिया में आवाज़ लगाई तो वहाँ रुदन की आवाज़ आई, रोने की आवाज़ आई। महाराज जी ने घुसते ही पूछा, क्या बात है, क्यों रो रही है? और वो बुढ़िया बहुत फबक फबक के रोने लगी और कहती है, बेटा चला गया, यानी उसका पुत्र था, उसका देहांत हो गया था और उसका सब आंगन में रखा था। गांव के कुछ लोग वहाँ खड़े थे। दहाड़े मार मार के रोने वाली बुढ़िया बाबा नीब करोरी को देखती है और फिर दहाड़ मारती है। तो महाराज जी कहते हैं, क्यों रो रही है, क्या बात है, वो मरा नहीं है, वो सो रहा है। महाराज जी जाते हैं और महाराज जी उसको स्पर्श करते हैं और वो बालक उठ बैठता है, है ना। ये कहानी मैंने जब आपको सुनाई तो इसमें न तो पता था, न उस जो मृत युवा था जिसके मरने की हमने कथा सुनाई थी, बुढ़िया माँ जहाँ रहती थी उनका भी कोई पता हम नहीं दे पाए थे, क्योंकि हमने ये साहित्य से ली कथाएं और ये लगभग चार पांच जगह महाराज जी की जो पुस्तकें हैं उनमें ये वर्णित थी। पूरी तरह से विश्वास करके मैंने आपको सुनाई। तो एक दो लोगों ने ये पूछा, क्या ये काल्पनिक नहीं हो सकती? आपने शुक्ला जी बहुत सारी प्रमाणिक चीज़ें बताई हैं, लेकिन इस कहानी पर मुझे विश्वास नहीं हो रहा है। मित्रों, मेरा मन हुआ कि जो मैंने कहानी कई जगह पढ़ के मैंने आपको सुनाई थी, क्या मृत व्यक्तियों को, मृत इंसानों को महाराज जी ने उन्हें प्राणदान दिए हैं, जीवन दान दिया है? और ऐसी आज मैं कहानियाँ लेके आया हूँ, ऐसी गाथाएं लेके आया हूँ जिसमें सब प्रमाण इंसान मृत हो जाता है और महाराज जी उसे जीवन दान देते हैं। तो अब चलिए मेरे साथ लखनऊ। आप मेरे साथ लखनऊ आ गए हैं और कालखंड है वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ। घर है महाराज जी के अनन्य भक्त आईएएस अधिकारी केहर सिंह जी का। और उन्नीस सौ अड़सठ में उनकी पत्नी की तबीयत बहुत ख़राब हुई, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब जब रही उनकी, तो एक डॉक्टर से दूसरे डॉक्टर, दूसरे डॉक्टर से तीसरे डॉक्टर, और भाई देखिए साधनों की तो कोई कमी थी नहीं, संपर्कों की भी कोई कमी नहीं थी, लेकिन लगातार स्वास्थ्य गिरता जा रहा था। एक डॉक्टर सिंह लखनऊ में बड़े नामी डॉक्टर थे अड़सठ के दौर में, उनसे संपर्क किया गया कि साहब देख लीजिएगा। डॉक्टर सिंह ने उनका इलाज किया और कोई बड़ी बीमारी नहीं थी उन्हें, केवल दस्त हो रहे थे और दस्त बंद नहीं हो पा रहे थे। अब ये कहो कि बड़ी बीमारी नहीं, भाई अगर दस्त हो रहे हैं किसी को तो कमजोरी तो आ ही जानी है। और उनके दस्त जब बंद नहीं हुए तो डॉक्टर सिंह को बुलाया गया। सिंह ने अपने जांच परख करके उन्हें कुछ दवाएं दी, हल्का सा आराम हुआ, लेकिन कोई खास आराम नहीं हुआ। इधर उनकी पत्नी महाराज जी को सुमिरित कर रही हैं, उनके सुमिरन के साथ, क्योंकि महाराज जी का आना जाना बना रहता था। लेकिन स्वास्थ्य में जो गिरावट हो रही है वो रुक नहीं रही है। तो एक दिन लगभग साढ़े दस बजे थे प्रातःकाल के, उन्हें खिचड़ी या दलिया दिया गया प्याली में और अपने बिस्तर पर बैठ गई। प्याली हाथ में है, एक में चम्मच है और एक या दो चम्मच उन्होंने वो दलिया ले पाया था और वो जो प्याली थी उनके हाथ से छूट गई। मुँह का मुँह में दलिया रह गया और लुढ़क गई। क्या हुआ नहीं समझे भैया? जो घटना थी वो मैंने बताई और वो नाश्ता ग्रहण करते करते स्वर्ग सिधार गई। होता क्या है, उसी समय महाराज जी का एक चित्र लगा है उनके कमरे में, लगभग चार फुट की ऊंचाई है और जिस तरह से वो उधर लुढ़क रही हैं उसी समय वो चित्र बिना कोई हवा के, बिना कोई ऐसा झोंका जिससे कुछ हो, अचानक वो चित्र दीवार से गिर जाता है। चार फीट से पक्की फर्श पर जब चित्र गिरता है तो एकदम उधर उनकी पत्नी बिस्तर पर लुढ़क गई हैं, इधर चित्र गिर रहा है और जब उन्हें देख रहे हैं तो सब रोने लगते हैं। वही समय होता है, महाराज जी उस समय kainchi dham में होते हैं और kainchi dham में मिस्टर सोनी, आपको मैंने बताया था कि सोनी साहब वन अधिकारी रहे हैं, तो वहाँ बैठे हुए हैं। महाराज जी अचानक बोल पड़ते हैं, हरी हरी, केहर की पत्नी चली गई, मैं उसे मरने नहीं दूंगा। ये kainchi dham में सोनी साहब से कह रहे हैं, इधर पत्नी मर गई हैं और घर में जो भी सदस्य हैं विलाप की स्थिति, शोक की स्थिति एकदम हो गई है। लेकिन उधर महाराज जी जब kainchi dham में हैं, सोनी से कहा अब क्या हुआ भाई? जब मृत हो जाता है, मिट्टी का शरीर है ये और मिट्टी में मिलने को तैयार हो जाता है जब इसमें से आत्मा निकल जाती है। विज्ञान ने बड़ी प्रगति की है, अंग बना लिए हैं, लेकिन अभी आत्मा प्रवेश करने की कोई विधि नहीं है, क्योंकि ये सत्ता के हाथ की बात है, ईश्वरीय सत्ता। और जब आत्मा निकल गई फिर वो उसमें प्रवेश नहीं हो पाती है। तो अब केहर सिंह की पत्नी बिस्तर में है, उन्हें नीचे लिया जाता है, मृत व्यक्ति को वहाँ से उठा लिया जाता है और कुछ किया नहीं जा सकता।
इधर चित्र जो गिरा था वो चित्र उठाया गया। चार फुट से जो चित्र गिरा था, शीशा लगा हुआ था, शीशा धड़क धड़क जाना चाहिए था, टूट जाना चाहिए था, शीशा टूटता नहीं है। लगभग 40-42 मिनट ये स्थिति ऐसी बनी रहती है और जब इंसान खत्म हो जाता है तो तैयारी हो जाती है शमशान चलने की। केहर सिंह जी के घर उनके अंतिम संस्कार की तैयारी होती है। इधर लगभग 40 मिनट के बाद उनकी पत्नी एकदम, जैसे एकदम कोई सोता है ना, और सोते से एकदम झटका लेके आंखें खोल देती हैं। ये घटना साहित्य में भी है। ये घटना महाराज जी के भक्तों से मैं मिला हूँ, उनमें से एक भक्त ने मुझे वो घटना बताई और मैं इसलिए क्योंकि उन्होंने नाम लेने से मना किया था, मैं उनका नाम नहीं ले रहा हूँ। बहुत सी बातें पता चलती हैं और ये विश्वास है, ये हमारा कर्तव्य भी है कि यदि कोई ये कह दे कि मेरी, मेरा नाम नहीं लेना और प्रमाणिक घटना है तो मैं बताता हूँ और मैं उनको धन्यवाद भी देता हूँ। तो ये पहली घटना मैं आपको आज की कथा में सुना रहा हूँ कि केहर सिंह की पत्नी खत्म हुई और केहर सिंह की पत्नी को लगभग 40 या 42 मिनट बाद उन्हें जीवन दान मिला। महाराज जी उस समय kainchi dham में थे। ये घटना लखनऊ में हो रही है, है ना। अब एक लीला का एक पार्ट और है इसी में। आईएएस संतोष कुमार जी वहां पर हैं लखनऊ में ही। महाराज जी उसी दिन संतोष कुमार के घर पे होते हैं, वहाँ से टेलीफोन करके केहर सिंह को बुलाते हैं और लगभग आधा घंटा केहर सिंह उनके साथ रहते हैं, हंसते हैं, मुस्कुराते हैं। और कमाल की बात यह है कि न तो महाराज जी उनकी पत्नी के बारे में कोई बात करते हैं और न केहर सिंह महाराज जी को कुछ बताते हैं, है ना। कमाल की बात है ना। ये आ, होता क्या है कि जो मस्तिष्क है वो भी ऊपर वाले के हिसाब से ही काम करता है, वरना इतनी बड़ी घटना और जो सर्वस्व है उनके, उनको नहीं बताते हैं, क्योंकि केवल हंसते मुस्कुराते आधा घंटा उनके साथ रहते हैं और चले आते हैं। पत्नी के संबंध में कोई चर्चा नहीं होती। लेकिन कुछ दिनों के बाद आरसी सोनी से मुलाकात होती है केहर सिंह जी की। दोनों चित्र आप देख रहे हैं, ये केहर सिंह जी का जब बुजुर्ग हो गए हैं तब का एक चित्र है ये केहर सिंह जी का। मुस्कुराते हैं, बहुत खुले दिल इंसान है। कई कथाएं मैंने सुनाई हैं केहर सिंह जी की। और सोनी साहब मिलते हैं, ये सोनी साहब का चित्र आप देख लीजिएगा। दोनों लोग जब मिलते हैं तो फिर वार्ता होती है कि इस समय ये घटना आपके यहाँ शायद हुई हो। उन्होंने कहा नहीं, शायद नहीं, यही ऐसा हुआ था और उस समय kainchi dham में मैं बैठा था, सोनी साहब बताते हैं, और उन्होंने ये कहा था केहर सिंह की पत्नी खत्म हो गई, मैं उसे मरने नहीं दूंगा। साफ साफ ये बात थी और केहर सिंह की पत्नी को इस तरह उन्होंने जीवन दान दिया। और इसके बाद लगभग साढ़े छः सात वर्ष, मुझे एग्जैक्ट साढ़े सात <laughs> साढ़े छः है या सात वर्ष है ये नहीं, मतलब साढ़े छः वर्ष से ज़्यादा उन्होंने बहुत सामान्य तरीके से अपना जीवन जिया। डॉक्टर सिंह का जो मैंने जिनका वर्णन आपको इस कथा में किया, उन्होंने बताया कि जिस समय मैंने श्रीमती केहर सिंह का इलाज शुरू किया था, मुझे पता था, मुझे लग गया था कि ये बचेंगे नहीं, लेकिन मैंने प्रयास किया और मेरी कोई ऐसी दवा नहीं थी जिससे उन्हें जीवन दान मिल जाता। मेरा अंतर् मन कह रहा था कि हमें इलाज भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर डॉक्टर ये चाहता है कि उसका मरीज़ ठीक हो, और जब लक्षण ऐसे हो जाएं कि पता चल जाए कि अब जीवन से विदा लेने का समय इनका आ गया है, तो डॉक्टर फिर अपने को पीछे करते हैं। लेकिन संबंध कुछ होते हैं, लोग प्रयास करते हैं। और मैंने कई चिकित्सक, मैं आगरा में एक चिकित्सक के यहाँ गया था तो उनके पीछे लिखा था कि मैं प्रयास कर सकता हूँ, लेकिन ठीक करना ऊपर वाले के हाथ में है। तो सिंह साहब और केहर साहब की जब बात होती है तो डॉक्टर सिंह भी कहते हैं कि एक चमत्कार है, हमारी दवा से ये ठीक नहीं हुई है। मैं आपसे कह नहीं पा रहा था, लेकिन मुझे लग रहा था कि अब भाभी जी बचेंगी नहीं, है ना। मैंने आपको एक कथा सुनाई कि आईएएस केहर सिंह की पत्नी को महाराज जी ने जीवन दान दिया। मैं एक और कथा आपको आज सुना रहा हूं। डीआईजी ओंकार सिंह के पुत्र युधिष्ठिर सिंह को जिंदा किया। कैसे, कथा मैं सुना चुका हूं, लेकिन आज संक्षेप रूप में आपको बता दूं कि महाराज जी बरेली गए हुए थे, इन्हीं के घर पे थे, बरेली में कई जगह जाना था, है ना, महाराज जी जाते थे। तो युधिष्ठिर सिंह के यहाँ रुके हुए थे। युधिष्ठिर सिंह ने कहा कि चलो महाराज जी हम चलते हैं, आपको आश्रम छोड़ के आते हैं। और युधिष्ठिर सिंह उनको जीप चला के महाराज जी को भूमि आधार आश्रम में लेकर आए। प्रातः की बेला थी, दिनचर्या का था, दैनिक दिनचर्या में युधिष्ठिर सिंह ने अपना लोटा लिया और लोटा लेके दिशा मैदान के लिए चले गए। आप जब दिशा मैदान के लिए थोड़ा सा आगे गए हैं, वहाँ सर्प ने डस लिया है। आप वहाँ से जैसे आगे भागते हैं, आश्रम चाहते हैं कि वो पहुँच जाएं, आश्रम तक पहुँच नहीं पाते हैं, आप गिर पड़ते हैं। भीड़ इकट्ठी हो जाती है। उसी समय महाराज जी को सूचना मिलती है और महाराज जी आते हैं। महाराज जी उन पर अपना कंबल डाल देते हैं, ओढ़ा देते हैं और धीरे धीरे थपथपाते हैं। युधिष्ठिर सिंह जिंदा हो जाते हैं। युधिष्ठिर सिंह ओंकार सिंह महाराज जी जो अनन्य भक्त हैं, युधिष्ठिर सिंह का मैं चित्र आपको दिखा रहा हूँ, जो उपलब्ध होता है मैं दिखा देता हूँ कि युधिष्ठिर सिंह ये हैं। और ओंकार सिंह का भी दिखाऊं, चलिए डीआईजी ओंकार सिंह का एक चित्र लखनऊ का खिंचा हुआ है ये, और इसमें साथ में जो बच्चा दिखाई पड़ रहा है वो बिल्लू दादा हैं आजकल। देखिए कैप लगाए हुए हैं। एक चित्र देख रहे हैं ओंकार सिंह डीआईजी के साथ बिल्लू दादा का चित्र है, और इन्हीं के पुत्र युधिष्ठिर सिंह जो सर्प के डसने से मृत हो जाते हैं, युधिष्ठिर सिंह जी का ये एक चित्र है। तो ये देखिए इन्हीं की ये कहानी है। जब मृत शरीर पर महाराज जी का कंबल हो जाता है, आप थोड़ा थपथपा देते हैं, युधिष्ठिर सिंह उठ जाते हैं, लेकिन पूरी तरह से अपने होश में नहीं आ पाते। महाराज जी चलने को कहते हैं, युधिष्ठिर सिंह उठते हैं, डगमगाते कदमों से आते हैं और वो उसी जीप पे बिठा देते हैं कि चल गाड़ी चला। युधिष्ठिर सिंह महाराज जी के आदेश का पालन कर रहे हैं। महाराज जी जीप पर बैठ गए हैं, युधिष्ठिर सिंह से गाड़ी चलवा रहे हैं और फिर कहते हैं और तेज चला, और तेज चला, थोड़ा सा वो रेस लेते हैं, फिर कहते हैं और तेज चला, और युधिष्ठिर सिंह गाड़ी को खूब तेजी से चलाते हैं। आप रानी खेत पहुंच जाते हैं। रानी खेत में कहीं वहीं कुछ बैठ के किसी ढाबे या छोटे होटल पे कुछ खिलाते हैं और फिर युधिष्ठिर सिंह से कहते हैं चल वापस चल। महाराज जी वापस भूमि आधार आश्रम आ जाते हैं। इस तरह से सर्प के डसने से युधिष्ठिर सिंह की मौत हुई और महाराज जी ने उनको जीवन दान दिया। सहमत होंगे कि हमने जो कहानी सुनाई थी वो सही थी, है ना? मैं चलिए एक बात और बताता हूँ। महाराज जी जा रहे थे हल्द्वानी से आश्रम, आश्रम की तरफ उनकी गाड़ी बढ़ रही थी, कैंची आश्रम की तरफ जा रहे थे और बीच में महाराज जी जो रामानंद उस समय ड्राइविंग कर रहे थे जीप की, रामानंद ड्राइवर रहे महाराज जी के, और उससे कहते तेज चला गाड़ी, गाड़ी तेज चला, और गाड़ी तेज चलाते हैं। अब जितना हो सकता है उतना ही तो होएगा, लेकिन अब एक जगह पड़ती है ज्योतिकोट।
ज्योतिकोट जगह के पास एक गांव है और उस गांव में महाराज जी कहते हैं गाड़ी रोक। गाड़ी रोकी जाती है, रुदन हो रहा है वहां पर और एक युवा मृत अवस्था में पड़ा है। महाराज जी का उनके घर बहुत आना जाना था। महाराज जी के जैसे ही पहुंचते उसकी माँ महाराज जी के चरणों में लिपट जाती है और बहुत तेजी से बिलख बिलख के रोने लगती है। महाराज जी कहते क्यों रो रही है, क्या बात है, ये मरा नहीं है, ये मरा नहीं है, तू समझ रही है ये मर गया है। और जैसे ही महाराज जी के चरण उन्होंने छोड़े, महाराज जी उधर बढ़ते हैं जहां वो बालक लेटा हुआ है। महाराज जी उसके थपकी देते हैं, उठ, क्यों सो रहा है, उठ। और दो तीन थपकी देते हैं, वो बेटा उनका उठ के खड़ा हो जाता है। ये भी कथा मैंने दो तीन जो पुस्तकें हैं महाराज जी की, मैं नाम इसलिए नहीं लेता हूँ कि एक दो कथा में मैंने नाम लिया तो उन्होंने कहा साहब अरे साहब उससे ले लिया, ये चीज़ उनकी किताब में सही नहीं है, ये ऐसे हुई थी, है ना। अब मैंने केवल ये सोच लिया, उनको धन्यवाद देता हूँ। और दो तीन कथाओं के साथ एक बड़ा ऐसा काम हो गया है, एक ऐसी धारा मिल गई है कि उस कालखंड के महाराज जी के जो भक्त हैं, हरि दादा हैं, संजीव दादा हैं, पुष्पा दीदी, मैं उन्हीं के परिवार की बात करता हूँ, प्रदीप जी हैं, विनोद जोशी जी हैं, मतलब, अ, इनसे जिनसे मिलना होता है, रब्बू दादा हैं, जिनसे उग्रा साहब हैं, एक बड़ी लंबी फेहरिस्त है जिनका हमें स्नेह मिला है, प्यार मिला है और उनसे इन गाथाओं का प्रमाणन होता है, तभी मैं आपके पास इस गाथाओं को भेजता हूँ। मैं कहना ये चाहता हूँ कि केहर सिंह आईएएस है ना, युधिष्ठिर सिंह डीआईजी के पुत्र, एक अनाम कुटिया में रहने वाली बुढ़िया की बेटे के जीवंत कहानी। और फिर मैं आपको एक और ऐसी गाथा की तरफ लिए चलता हूँ। आपने नाम सुना होगा, सुना क्या होगा, अच्छी तरह जानते होंगे, चित्र में देखा होगा, जिनकी उम्र है उन्होंने उन्हें बड़े नज़दीक से देखा होगा या उन्हें सुना होगा। पूर्व राष्ट्रपति बीबी गिर। बीबी गिर जी के बारे में मैंने आपको एक कथा सुनाई थी कि वो उपराष्ट्रपति थे, उपराष्ट्रपति से, अ, राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाह रहे थे, उन्होंने त्याग पत्र दिया था। कोई ऐसा नहीं करता, बहुत कम रेयर केस होते हैं। उन्हें विश्वास था, महाराज जी ने कहा था कि तू राष्ट्रपति बनेगा, और बीबी गिर ने रिजाइन कर दिया था। रिजाइन करने के बाद वो चुनाव लड़े और किस तरह से काउंटिंग का जो प्लस माइनस होता है, है ना। और तमाम झंझावात थे। मैं कभी इसकी एक कथा फिर और सुनाऊंगा, मैंने सुनाई तो संक्षेप में है। तमाम झंझावातों के बाद महाराज जी का आशीर्वाद फलीभूत हुआ था, यानी बीवी गिर राष्ट्रपति बने। और राष्ट्रपति जब कोई व्यक्ति बनता है, यानी देश का प्रथम नागरिक होता है, और प्रथम नागरिक के लिए सुविधाओं का तो अभाव नहीं होता है ना। उनकी पत्नी बीमार है और बहुत बीमार है। अब ये, उसका रेफरेंस बता दें, अन्य जगह के साथ कादम्बिनी नवंबर उन्नीस सौ चौरासी के अंक में ये कथा प्रकाशित हुई है। और बीमारी के साथ उनकी जो सेवा हो रही है, जो चिकित्सा हो रही है, वो बहुत बृहद स्तर की हो रही है। एक नर्सिंग होम में भर्ती हैं, लगातार उनकी देखरेख की जा रही है, लेकिन उनके बचने की कोई उम्मीद नहीं होती है। डॉक्टर राष्ट्रपति जी से कहते हैं कि अब ये जा रही हैं, अब कोई दवा बाकी नहीं है। देखिए, मैं एक बात बता दूं, किसी गाना मैंने सुना था कि जिंदगी है बेवफा एक दिन ठुकराएगी, मौत है महबूबा साथ लेके जाएगी। तो जब ऊपर वाला सिग्नल दे देता है उसके बाद कहीं कोई रोक टोक नहीं होती है, लेकिन रोक टोक करने की ये शक्ति महाराज जी में विद्यमान है। और भाई हम क्या कह सकते हैं, हम केवल ये गाथाओं की एक श्रृंखला ये आज की कहानी में इसीलिए लेके आया हूँ कि आप ये जान लें कि बड़े से बड़े व्यक्ति के साथ, और हम मैं तो ये कहूँगा बड़े से बड़े भक्त के साथ, और बहुत ही अंतिम पायदान पर लाइन में मेरे जैसे व्यक्ति लाइन में खड़े हैं, उन पे भी महाराज जी कृपा बरसाते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि आप विश्वास रखें समर्पण से। आप जब अपना विश्वास रखेंगे तो निश्चित रूप से कृपा होगी। इधर बीवी गिर राष्ट्रपति हैं, पूरे संसाधन है, पूरा लगा हुआ, उनके डॉक्टरों ने अब कहते हैं ना जवाब दे दिया। महाराज जी को याद कर रहे हैं गिरी साहब। गिरी साहब ने डॉक्टरों से कहा किसी भी तरह इनकी सांस रात के दो बजे तक चालू रखो। अब ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई मर जाए और उसकी सांस चले? तो आपको पता है कि ऑक्सीजन लगा देते हैं, ये दबाते हैं तो लगता है कि सांस चल रही है। कोई प्रयास बाकी नहीं रहा, पेसमेकर या क्या होता है वो सब संसाधन थे और उनको प्रयोग किया गया। पौने दो बजे डॉक्टरों ने कहा कुछ नहीं हो सकता साहब, ये पूरी तरह से मृत हो गई हैं, आप गिर साहब कहते हैं कि भाई बात मान लो मेरी, दो बजे तक इन्हें कैसे भी ये ऐसा रखो कि ये जीवित है। अब राष्ट्रपति पद पर है, लेकिन वेदना एक जैसी होती है, दुख की कोई भाषा नहीं होती, सुख की कोई भाषा नहीं होती। आप अंग्रेजी में मुस्कुराएं, आप हिंदी में मुस्कुराएं, आप जर्मनी में मुस्कुराएं, मुस्कुराहट एक ही होती है। कष्ट की भी कोई भाषा नहीं है जिसे हम ये कहें कि उड़िया में हो, असमी या जो भाषाएं हैं, इंग्लिश में है, कष्ट की भी भाषा कोई होती नहीं है। होती है तो केवल एक ही भाषा होती है जो चेहरे से प्रकट होती है। वैसा ही गिर साहब भी बड़े परेशान हैं। डॉक्टर उनके आदेश का पालन कर रहे हैं और डॉक्टर जब पालन कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, डॉक्टर अपना पेसमेकर से वैसे करके कर रहे हैं। पौने दो बजे उन्हें पुनः बताया जाता है कि साहब कुछ किया नहीं जा सकता, आप आदेश करें तो इनकी ये सब व्यवस्थाएं बंद कर दें। गिरि साहब पुनः कहते हैं कि भाई अभी पंद्रह बीस मिनट और ऐसा करो, इसके बाद हम आपको कह देंगे। चिकित्सा का जो दल है वो पूरी तरह से लगा हुआ है और जब घड़ी के दो बज जाते हैं तो उनकी पत्नी की सांसें चलने लगती हैं। डॉक्टर अचंभित होकर पूछते हैं कि ये कैसे हुआ, ये तो मर गई, मरने के बाद इनमें जीवन कैसे आ गया। गिरि साहब केवल एक बात कहते हैं कि मैं उन महान आत्मा को प्रणाम करता हूं जिन्होंने इन्हें जीवन दान दिया है। और वो कौन थे अब बताने की ज़रूरत है, <laughs> क्योंकि ऐसे भक्त जिन्होंने उपराष्ट्रपति का पद त्याग दिया और राष्ट्रपति के पद के लिए लड़े। नहीं तो आदमी कहता उपराष्ट्रपति हैं यार, ठीक है, क्यों इलेक्शन लड़ते हैं। केवल महाराज जी पर विश्वास था, उन्होंने कहा जा तू राष्ट्रपति बनेगा, है ना। तो वही विश्वास लेकर वो खड़े थे और दो बजे के बाद उनकी पत्नी जीवित हो जाती है। मित्रों, एक कहानी और मैं सुनाता हूं आपको। आपको मैंने आज गाथाएं सुनाई हैं, कौन-कौन सी, पता सहित, नाम सहित, कालखंड जहां मिल गया है कालखंड मैंने बताया है आपको। और अब हम एक ऐसी गाथा सुनाने जा रहे हैं जो महाराज जी का भक्त नहीं है और महाराज जी ने जीवन दान दिया है। अचरज की बात है ना। चलिए आपको लिए चलते हैं अनूप शहर। अनूप शहर में एक मोतीराम जी हैं मोतीराम जी धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं। अब जरूरी नहीं कि महाराज जी के ही भक्त हो, है ना, और लोग भी हैं आध्यात्मिक क्षेत्र में, और लोग काम कर रहे हैं, और जिसका जहाँ जो होता है वो उसको याद करता है। अनूप शहर में रहने वाले मोतीराम जी के एक गुरु हैं जिन्हें मौनी बाबा कहते हैं। मौनी बाबा के शिष्य हैं मोतीराम जी। मोतीराम जी की बेटी की शादी हुई है। एक बड़े अधिकारी हैं चंद्रशेखर जी, झांसी में रहते हैं, अच्छे पद पर विराजमान हैं और उनकी पत्नी की तबीयत खराब है। उन्होंने अपने ससुर को तार किया, टेलीग्राम किया। अब आपको बड़ा अजीब सा लग रहा होगा कि टेलीग्राम किया। टेलीग्राम होता ना, एक शहर से दूसरे शहर खबर जब भिजवाते हैं तो पोस्ट ऑफिस में ये सुविधा हो। तो जो टेलीग्राम की कहानी है, आज मोबाइल फ़ोन क्यों नहीं किया भैया? तब फ़ोन हुआ नहीं करते थे, और हुआ करते थे तो बड़े रेयर की, मतलब मैं ऐसे कहूँ कि बहुत कम लोगों को ये सुविधा उपलब्ध थी। यही होता था, कोई बात हुई टेलीग्राम कर दो, और जब टेलीग्राम पहुंचता था पोस्टमैन लेके, तो निश्चित रूप से जिसके घर में आता था कि टेलीग्राम आया है, तो पूरा घर इकट्ठा हो जाता था कि कोई ना कोई विशेष बात है जो टेलीग्राम आया है। ऐसा ही हुआ मोतीराम जी के यहाँ कि दमाद ने एक टेलीग्राम किया है, और टेलीग्राम ये किया है कि आपकी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब है, बचना बहुत मुश्किल है। तो जैसे ही टेलीग्राम मिला, मोतीराम जी अपने गुरु के पास गए। गुरु से कहा कि बिटिया की बड़ी तबीयत खराब है, क्या किया जाए? मौनी बाबा ने कहा कि अब हम कुछ नहीं कर सकते, बेटी की हालत खराब है, हम क्या करें। अपना ध्यान किया, अपना जो गणित होता है इन लोगों का वो किया। बोले एक बात है, केवल केवल एक बात है कि इस समय बाबा नीब करोरी हैं, उन्हें ही प्राण दान देने की शक्ति है। यदि बाबा नीब करोरी से मुलाकात हो जाए, उनसे निवेदन किया जाए, तो बेटी के प्राण बच सकते हैं। ये सब चीज़ें चल रही थी। इसी बीच चंद्रशेखर की पत्नी का देहांत हो गया, प्राण पखेरु उड़ गए। जीते जागते इंसान की बजाय अब वो शव के रूप में परिवर्तित हो गई। मोतीराम अपने प्रयास कर रहे हैं, चंद्रशेखर ने अपने प्रयास किए, मोतीराम के गुरु ने अपनी बात बताई। और जब किसी की मृत्यु हो जाती है, चाहे वो शहर हो, कस्बा हो, चाहे गांव हो, अपने आ जाते हैं, घर में भीड़ हो जाती है।
अपनों की भीड़ लग गई है चंद्रशेखर के घर पर। मृत शरीर अंदर रखा है, महिलाएं पुरुष विलाप कर रहे हैं। उसी समय जो कहीं से बाबा नहीं लगते वो दरवाजे पर आते हैं। तो अब कोई अपरिचित भी आता है तो यही लगता है कि वो देखने आया है। अंतिम यात्रा की तैयारी में जो होता है, और सच में बिना जान पहचान के भी कोई होता है वो भी एक बार नमन करता है, क्योंकि उसे मालूम है कि यही अंतिम यात्रा सच है, सच के अलावा कुछ नहीं है। अगर आपने जन्म लिया है तो जाना है, चाहे आप कुछ भी कर लें, है ना। वो व्यक्ति घर में घुसने की जैसे कोशिश की तो ये चंद्रशेखर वहाँ पर खड़े होते हैं, तो आदमी जगह दे देता है, ऐसे में पूछता नहीं तुम कौन हो। उस व्यक्ति ने आके पूछा, तेरी पत्नी कैसी है, तबीयत कैसी है? चंद्रशेखर को बड़ा गुस्सा आता है। देख रहे हैं कि भीड़ लगी हुई है, लोग रो रहे हैं, हैं? ये आदमी पूछ रहा है कैसी तबीयत है। गुस्से में पूछते आप कौन हैं? जैसे भाई वो समय होता है, अदब की भी अपेक्षा नहीं की जा सकती किसी से भी। मृत व्यक्ति के बारे में सामने पड़ा हो और लगता हो जो माहौल दिखाई पड़ रहा है और उसमें कोई ये पूछने लगे तो यही कहेगा कोई पागल आदमी है। उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं, तो जवाब मिला बाबा नीब करोरी। बाबा नीब करोरी का नाम जैसे ही उन्होंने सुना, उन्हें याद आया कि पत्नी कभी-कभी इनके बारे में बात किया करती। वो कुछ कहते नहीं हैं, ऐसे इशारा कर देते हैं जहां उनका मृत शरीर रखा हुआ है। बाबा नीब करोरी पहुंचते हैं, वहां बैठ जाते हैं आंगन में जहां धरती पर उनका शव रखा हुआ है, और वो ऐसे करते हैं, सिर हिलाते हैं, और जब सिर हिलाते हैं बोले अरे ये मरी नहीं है। जैसे ही वो कहते हैं तो कुछ लगता है कि भाई ये क्या कह रहे हैं। बोले ऐसा करो, अंगूर है तेरे घर? है। अंगूर लेते हैं, अंगूर को महाराज जी तुरंत वहीं ऐसे करके उसका रस निकालते हैं और एक चम्मच शव में जो है ऐसे करते हैं और वो रस चला जाता है अंदर, और चंद्रशेखर की पत्नी आंखें खोल देती हैं।
आपको लग रहा है कहीं से ये ऐसी बात है? मित्रों, प्रारब्ध होते हैं, जिंदगी में कब और कहां क्या होगा ये किसी को पता नहीं होता। लेकिन महाराज जी तो त्रिकालदर्शी हैं। महाराज जी के प्राणदान देने की ये कथा भी आपको मैंने नाम सहित बताई है। अनूप शहर के मोतीराम जी हैं, उनके दामाद झांसी के चंद्रशेखर जी हैं, अच्छे पद पर है, पत्नी खत्म हो जाती है, महाराज जी पहुंचते हैं, महाराज जी अंगूर का रस देते हैं और वो आंखें खोल देती हैं। और जैसे ही वो आंखें खोलती हैं, घर में खुशी की लहर दौड़ जाती है, एक दूसरे को बधाई देने लगते हैं और उनसे उन्हें बस उठाया जाता है। और जब चंद्रशेखर यहाँ देखते हैं, आभार प्रकट करना चाहते हैं बाबा नीम करोरी का, और बाबा नीम करोरी वहाँ मिलते ही नहीं है। इसी बीच मोतीराम भी आ जाते हैं चंद्रशेखर के यहाँ, यानी अपनी बेटी दामाद के घर पर। फिर एक कहानी आती है सामने। मोतीराम बताते हैं कि जब ये छोटी थी, जो उनकी बेटी है, जो जो अभी अभी जिंदा हुई है, कि जब ये छोटी थी, लगभग छः वर्ष की थी, महाराज जी पड़ोस में आए थे, यानी बाबा नीम करोरी पड़ोस में आए थे। वहाँ बैठे हुए थे, मैं भी पड़ोसी जो जिनके यहाँ आए हुए थे वो हमारे मित्र थे, हम उनके यहाँ पहुँच गए। और जब कोई संत मिलता है तो क्या होता है, महाराज जी चलें मेरे यहाँ भी चलें। और हमने यूं ही बाबा नीम करोरी से कहा कि महाराज जी थोड़ी देर हमारे घर, हमारी कुटिया पे भी चले चलो। महाराज जी सरल सहज कृपा निधान उनके घर से मेरे घर आ गए और मेरी बेटी से बात हुई। मेरी बेटी को जब उन्होंने ये कहा, अरे मांग ले कुछ, क्या मांग रही है? महाराज जी तो बच्चों से बच्चों की तरह बात करने लगते थे। तो हमारी इसी बेटी ने ये कहा था, बाबा जी मैं मर के जिंदा होना चाहती हूँ। हुआ क्या था कि उसी दिन उसी मोहल्ले में एक मृत्यु हुई थी, उसे वो बालिका देख के आई थी और शव को जब उन्होंने देखा तो निश्चित रूप से है कि बच्चों में अपनी भावनाएं आती हैं, बड़ों में अपनी भावनाएं आती हैं, बुजुर्ग कुछ और सोचते हैं। ऐसे ही उसके दिमाग में था। और उस समय महाराज जी ने कहा कि कुछ मांग ले। इस बेटी ने यही मांगा था, मैं मर के जिंदा होना चाहती हूँ। तो आज बाबा नीम करोरी ने इस बेटी को पुनर्जीवित करके जीवन दान देके एक वो वादा निभा दिया। और यही बात मेरे गुरुजी ने बताया था, मौनी बाबा ने बताया था कि प्राण दान देने की शक्ति केवल neeb karori baba में है, है ना। अब आपको एक, एक बहुत लंबी कथा हो गई है, लेकिन मैं आपको एक बात और बता दूं। बाबा नीब करोरी के आराध्य राम आराध्य देव हैं और राम के अनुज लक्ष्मण के जब प्राण संकट में पड़े थे तो यही हनुमान जी संजीवनी लाए थे और उन्हें भी जीवन दान दिया था। अब बहाना कुछ भी हो कि चंद्रशेखर की पत्नी यानी मोतीराम की बेटी को अंगूर का रस पिला के जिंदा करते हैं और लक्ष्मण जी को संजीवनी बूटी ला के जिंदा करते हैं। आज जिन जिन लोगों की ये शिकायत थी कि आपने ऐसी कथाएं सुना दी हैं जहां से कोई सूत्र नहीं मिलता है, मुझे लगता है कि ये पूरा एपिसोड देखने के बाद आपको आपके प्रश्नों का उत्तर मिल गया होगा। आप अगर ऐसा न पूछते तो शायद मैं ये सारी कथाएं इकट्ठी करके आपको नहीं सुनाता, ठीक है ना। यकीन बनाए रखिएगा, मैं आपसे वायदा करता हूं कि आपको कोई ऐसी कथा, चाहे वो बहुत छोटी हो, बिना अन्वेषण के, बिना सर्च के आप तक नहीं पहुंचती है। और अब तो महाराज जी की ऐसी कृपा है कि महाराज जी के सानिध्य पाए जो अनन्य भक्त हैं उनका भी हाथ मेरे कान पर रहता है, <laughs> है ना। अगर कहीं से वो देखते हैं और अगर इधर से उधर गाड़ी गई तो तुरंत चालान यानी कान उमेट देते हैं, ठीक है ना। और मुझे माफ़ी मांगने में भी कोई शर्म नहीं होती, क्योंकि अगर गलती हुई है तो माफ़ी मांगेंगे। मैं चलते चलते आपको बता दूं कि neeb karori dham में कुआं में खारा पानी नहीं निकला था। जब ये प्रमाणित किया गया तो साहित्य में उपलब्ध है कि खारा पानी निकला था, लेकिन हमने माफ़ी सहित, और सही बात यह कि खारा पानी नहीं निकला था, और मैंने आप तक वो बात पहुंचाई थी। जो ग्वालियर के सीताराम सेठ थे उनकी भी एक कहानी थी जो मंदिर के महंत जी ने हमें सुनाई थी, और वो कहानी भी सच नहीं थी। मैंने जो सच किया था उनके पुत्र से बात करके आप तक पहुंचाई थी। तो मैंने ये जो गाथा आज आपको सुनाई है, ये गाथा हमने अब नाम सहित सुनाई, शहर के नाम दिए, कालखंड दिया, और एक बहुत छोटे तबके से लेके राष्ट्रपति पद पर जो विराजमान रहे, जीवन और मौत के जो पलों के साक्षी रहते हैं, या जीवन और मृत्यु के बीच जो हुआ, मैंने आप तक भेजने का प्रयास किया है। चल पड़े फिर ऐसी ही एक और अन्वेषक कहानी लेके जल्द आपके बीच आता हूं। आप अपना प्यार बरसाते रहिए। राम राम।